तो हम बात कर रहे हैं आज के डेट में चार्ट्स। सबसे पहले हम बात करते हैं हम चार्ट्स को अप्लाई क्यों करेंगे, हम चार्ट्स क्यों करेंगे सर, इसका क्या यूज है, ठीक है। चार्ट का इस्तेमाल क्यों करते हैं, पहले चीज पे हम आते हैं। देखिए चार्ट का जो इस्तेमाल हम करते हैं सिंपल सा शेयरिंग के लिए, data data कंपेयरिंग के, सॉरी माफ कीजिएगा, data कंपेयर करने के लिए। अब data कंपेयर मतलब देखिए आपके सामने data है, मैंने छह महीने का सेल निकाला हुआ है, तो आप इजीली देख सकते हैं कि सबसे हाईएस्ट सेल फरवरी में हुआ है, सेकेंड जो हमारा है वो जनवरी है, राइट, इजीली पता चल रहा है। लेकिन यही सेल अगर इस तरह के बड़े अमाउंट में हो जाएगा तो क्या लग रहा है, पता चल पाएगा कि किसने क्या सेल किया है क्या सर? अब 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 जिसकी मैथ बहुत अच्छी होगी वही देख के बता सकता है कि किस महीने में सबसे ज्यादा सेल है।
नहीं पता। हम्म।
क्या तो कहने का मतलब है कि आपने जो information दी हर कोई उस information को समझ नहीं सकता, लेकिन इसी information को हम एक विजुअलाइजेशन में कन्वर्ट कर दिए कुछ इस तरह से, तो आप देख सकते हैं कि सबसे हाईएस्ट सेल हमारा जून है, सेकेंड हाईएस्ट सेल अप्रैल है, जनवरी और मार्च जो है सिमिलर है, और फरवरी और से मई से अच्छा फरवरी में सेल हुआ है। कंपेयर हो रहा है सिंपली
हम्म।
क्या? लेकिन यहाँ भी एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि हम कंपेयर सिर्फ चार्ट से ही करते हैं, जरूरी नहीं हम कंपेयर सिर्फ चार्ट से ही करते हैं, हम इसको बिलियन में कन्वर्ट करके भी कर सकते हैं ना कस्टम फॉर्मेटिंग से, याद होगा zero dot zero zero and double comma, यहाँ पे हमने बी डाल दिया बिलियन।
हम्म।
अब भी समझ में आ रहा है क्या सर?
हम्म।
तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन अभी भी जो समझ में आएगा आपका data जो बिलियन में था है, लेकिन इससे भी बड़ा data हुआ तो उसमें आपका चार्ट ही आपके लिए सबसे ज्यादा बेहतरीन चीजें होती है। चार्ट सिर्फ विजुलाइज करती है, साथ में अट्रैक्टिव होता है, आंखों के सामने तुरंत दिखता है क्या, और इजीली समझा जा सकता है।
हम्म।
समझ गए?
हम्म।
तो एक एनालिटिक्स विथ आर्टिस्ट दोनों वर्क करता है, मैं कि data को एनालाइज भी कर सकते हैं और आर्टिस्ट की तरह उसको आप उसको अच्छा भी कर सकते हैं। तो चार्ट में क्या क्या होते हैं चलिए बात करते हैं। देखिए जब भी कोई चार्ट आप यहाँ इंसर्ट करते हैं तो एक आता है रिकमेंडेड चार्ट। सबसे पहला आता है रिकमेंडेड चार्ट। ये आपके data को देख के कई तरह के चार्ट आपको रिकमेंड करता है कि इसके ऊपर किस तरह के चार्ट होने चाहिए, ठीक है।
तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि अलग अलग चार्ट भी है और रिकमेंड चार्ट भी किया। तो यहाँ हम रिकमेंड चार्ट का यूज भी कर सकते हैं, लेकिन आपको डिजाइन फिक्स है कि चार्ट चाहिए, तो अब चार्ट कब क्या लगाएंगे इसके बारे में जान लीजिए। देखिए, जब कंपेयर करना होता है बिटवीन टू फील्ड्स या टू आइटम्स, तो हम कॉलम चार्ट या बार चार्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, बाकी चार्ट वही है। कंपेयरिंग में कॉलम फील्ड में चले जाते हैं। जब फ्लो देखना होता है, जैसे मान लीजिए पूरे महीने का सेल है या तीस महीने का सेल है, तीस दिन का लेजेंड है और मुझे सेल्स का फ्लो देखना है, तो फ्लो के लिए हमेशा हम कौन सा यूज करते हैं, line chart. Line area chart उसी चीज में यूज होता है। हम बात करते हैं शेयरिंग। जब हमें शेयर देखना होता है किसका कितना शेयर है, तो उस केस में हम पाई चार्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और ये आपका ट्री मैप चार्ट भी सेम एरिया देखने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जब ज्यादा होता है कंटेंट जहां पे पाई चार्ट नहीं दिख पाता है सही से, तो वहां हम ट्री मैप चार्ट का या स्टारबर्स्ट चार्ट का हम इस्तेमाल करते हैं। सिंपल सा। बाकी चार्ट भी अपने अपने सिचुएशन के हिसाब से अलग अलग चीजों पे यूज की जाती है, ठीक है, समझे। अब चलिए हम बात करते हैं, जब हम मान लीजिए कॉलम चार्ट में लगाते हैं कुछ क्या क्या चीजें। जब कॉलम चार्ट आप लगाते हैं तो इस चार्ट के अंदर तीन, यहाँ पे तीन इस तरह का पॉपअप आता है। हालांकि ये चीजें ऊपर ही मिल जाती है, लेकिन चार्ट के सामने ही तीन पॉपअप दिखते हैं, जिसमें पहला जो हमारा है वो है चार्ट एलिमेंट, जिसमें आप क्या क्या चीजें रखना चाहते हैं, क्या हटाना चाहते हो आप। जैसे एक्सिस टाइटल रखना है, हटाना है, data लेवल रखना है, हटाना है, data टेबल रखना है, हटाना है, एरर बार रखना है, हटाना है, लेजेंड रखना है, हटाना है, गिर लाइन रखना है, गिर लाइन रखना है, हटाना है, लेजेंड रखना है, हटाना है, ट्रेन लाइन रखना है और हटाना है। ये यहां से आप कर सकते हो कि आपको चार्ट के अंदर क्या क्या चीजें रखनी है और क्या क्या चीजें हटानी है, आप यहां से डिसाइड कर सकते हैं। उसके बाद आता है आपका स्टाइल। अब स्टाइल के अंदर आप चार्ट की क्या, हालांकि स्टाइल ऊपर भी है, जो नीचे दिख रहा है सेम स्टाइल यहाँ भी आता है कि आपको किस तरह का एक प्री डिफाइंड फॉर्मेट होता है। अलग अलग फॉर्मेट करने की जरूरत नहीं, क्लिक कीजिएगा तो pre defined format apply automatically हो जाता है।
उसके बाद आता है फिल्टर, कि मुझे इसमें से कुछ data नहीं दिखाने हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि जनवरी और और मार्च जो है वो ना दिखे, तो मैं यहाँ जनवरी और मार्च को अनचेक करके अप्लाई कर दूंगा तो मेरे चार्ट में नहीं आएगा। ठीक है सर, क्लियर है? तो ये चीजें आप यहां से कर सकते हो, एक क्विक फॉर्मेटिंग, एक क्विक अप्लाई बोल सकते हैं। उसके अलावा जब आप चार्ट बनाते हो, अब आपके पास आपका खुद का फॉर्मेट है, तो वहां पे आप चार्ट को अलग-अलग तरीके से फॉर्मेट कर सकते हो। पहले चा, चार्ट का स्ट्रक्चर समझिए। चार्ट का जो स्ट्रक्चर है, सबसे पहले जो आप देख रहे हैं इसको बोला जाता है चार्ट एरिया, जिसपे पूरा का पूरा चार्ट टिका हुआ है। उसके बाद ये आपको ये दिख रहा है जिसपे आपका शरीर टिका है, उसको बोलते हैं प्लॉट एरिया। इसको आपको एक्सिस है, ये आपका एक्सिस कहलाता है, वर्टिकल एक्सिस, ये आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ठीक है। और यहाँ चार्ट टाइटल, चार्ट का टाइटल। अब चेंज हर किसी के अलग अलग फॉर्मेट है, जैसे कि इसका फॉर्मेटिंग चेंज करना चाहे तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए, इसकी फॉर्मेटिंग है, इसकी फॉर्मेटिंग है, इसकी फॉर्मेटिंग है, चार्ट एरिया की फॉर्मेटिंग। तो फॉर्मेटिंग कैसे चेंज करेंगे, तो इसके लिए आपको राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट चार्ट एरिया। जब फॉर्मेट चार्ट एरिया पे जाएंगे तो ये आपका यहाँ पे इस तरह का, जैसे पिवट पे खुलता था ना, इस तरह से खुल के आएगा। अब इसमें तीन सेक्शन है, पहला है आपका फिल एंड लाइन, दूसरा है इफेक्ट और तीसरा है साइज एंड प्रॉपर्टीज। तो साइज एंड प्रॉपर्टीज में आपका जो इसका चार्ट एरिया का साइज है, उसकी प्रॉपर्टीज है, वो आप यहाँ पे कर सकते हो। इसमें आप इफेक्ट में जैसे थ्री डी वगैरह देना है आपको, ट्रांसपेरेंसी वगैरह घटाना बढ़ाना, ग्लो वगैरह, वो चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। हालांकि इसका यूज बहुत कम करते हैं। और फिल में इसकी बैकग्राउंड कलर और बॉर्डर क्या होनी चाहिए वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। जैसे कि नो फिल, तो पीछे का कोई भी आपको दिखेगा नहीं दिखेगा, कोई कलर नहीं दिखेगा। सॉलिड फिल, तो कौन सा कलर फिल करना है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। फिर आता है ग्रेडियंट फिल, मतलब कि एक दो तरह का जो आर्टिस्ट कलर होता है ना, मिक्सअप कलर जो होता है, वो कलर आप यहाँ पे आराम से दे सकते हो, किस तरह का लाइटिंग वगैरह होनी चाहिए, ठीक है। और लाइटिंग का शेड यहाँ से आप चेंज कर सकते हो।
ठीक है। उसके बाद तीसरा जो आपका आता है वो आता है पिक्चर्स एंड टेक्सचर्स। तो यहाँ से एक तो आप टेक्सचर्स वगैरह डाल सकते हो कि इस तरह का टेक्सचर्स आपका चार्ट पे दिखे, लेकिन आप कहते कि नहीं मेरे पास खुद का पिक्चर्स है, तो यहाँ इंसर्ट पिक्चर्स, अब पिक्चर्स जैसे आप Excel में इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट में Excel में इंसर्ट करने के पिक्चर जो है आपका फ्रॉम फाइल है, स्टॉक इमेज है, ऑनलाइन है, आइकन्स है, तो जो आप करना चाहे कर सकते हैं आप यहाँ से। जैसे हमने फ्रॉम फाइल पे क्लिक किया तो आप अपने Excel फाइल से उठा सकते हो यहाँ पे। जैसे मैंने मान लीजिए इसको उठा के एंड ओपन किया, अब आप देख पा रहे हैं कि आपका पिक्चर आपके data को ओवरराइट कर रहा है विजुलाइज में, आपका पिक्चर ही ज़्यादा दिख रहा है, data नहीं दिख रहा है। तो यहाँ इसकी ट्रांसपेरेंसी होती है जो कि आप कम और ज़्यादा कर सकते हो, मतलब कि पीछे पीछे के एरिया को छुपाना, देख रहे हैं, हल्का कर दीजिए, ठीक है सर। तो बैकग्राउंड वगैरह दिखेगा, टेक्सचर्स वगैरह यहाँ पे यहाँ से अप्लाई कर सकते हो कि क्या कितना होना चाहिए, लेकिन इसकी जरूरत पड़ती नहीं है सर। पैटर्न फिल, आप यहाँ से चार्ट में इस तरह के पैटर्न को फिल कर सकते हो, या ऑटोमेटिक करोगे तो जो बाय डिफॉल्ट कलर होता है वो आ जाएगा। और सेम बॉर्डर, बॉर्डर नहीं दिखानी है, दिखानी है, लाइन कैसा होना चाहिए, मोटा पतला, ये चीज आप कर सकते हो यहाँ से। तो डिपेंड करता है। और जो फॉर्मेटिंग आपने चार्ट एरिया के लिए किया है, सेम फॉर्मेटिंग आप जो है प्लॉट एरिया के लिए भी करेंगे, और सेम फॉर्मेटिंग आपका एक्सिस के लिए और इसके लिए भी करेंगे। हालांकि कुछ चीजें अलग हो जाती है, जैसे कि हमने एक्सिस को सिलेक्ट किया तो यहाँ पे एक लाइन ऐड हो गया एक्सिस ऑप्शन। अब एक्सिस ऑप्शंस में आपके पास जो है कि एक्सिस का ऑप्शंस क्या होना चाहिए, मिनिमम कितना होना चाहिए, मैक्सिमम कितना होना चाहिए, दोनों के बीच में गैप कितना होना चाहिए, और ये चीज़ें होती है। इसके बारे में हम आगे आपको समझाएंगे। तो बढ़ जाता है। तो आपका फॉर्मेटिंग वही है जो फॉर्मेटिंग आप यहाँ कर रहे हैं। अब क्वेश्चन आता है कि मेरे पास data है, मान लीजिए दो तरह का data है, एक चार्ट हमने यहाँ पे बनाया, मान लीजिए एक चार्ट बनाया और इसकी हमने फॉर्मेटिंग कर दी, अपने हिसाब से जो फॉर्मेटिंग करना था हमने फॉर्मेटिंग कर दी। फिर हमने एक और चार्ट दूसरे data पे, सिमिलर data है मान लीजिए कोई, उस पर हमने चार्ट बनाया। अब इसके ऊपर भी फॉर्मेटिंग करना है। अभी तो मैंने जाके स्टाइल से सिलेक्ट कर लिया तो आप भी यहाँ सिलेक्ट कर सकते हो सिंपल, लेकिन हो सकता है कि आपने डिजाइन, कलर और बाकी बहुत सारे चीज अलग अलग सिलेक्ट किए हो और कुछ Tricks वगैरह लगाया हो।
तो वो तो लगाना पड़ जाएगा। तो उस केस में आप चार्ट को सिलेक्ट करके करो कॉपी और इस पे right click pivot table, sorry इसमें माफ कीजिएगा, इसमें नहीं होता है, यहाँ पे होम पे होता है। होम पे आइए और यहाँ पेस्ट स्पेशल, और देखिए फॉर्मेटिंग को पेस्ट करना है या फॉर्मूला को पेस्ट करना है या पूरा पेस्ट करना है। पूरा पेस्ट करेंगे तो चार्ट के जैसा चार्ट आ जाएगा, लेकिन वो तो गलत हो जाएगी क्योंकि data अलग है दोनों दो। तो हमने यहाँ पे फॉर्मेट्स को लिए एंड ओके किया, तो आप देखेंगे यहाँ पे फॉर्मेटिंग्स आपके सामने सेम कॉपी हो गया। ठीक है सर, कोई डाउट इसमें आप लोगों को?
नहीं सर।
तो ये आप यहाँ पे इस तरह की फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है सर। और ये सिर्फ हर एक चार्ट पे नहीं, हर तरह के चार्ट पे सिमिलर होता है। तो अभी आगे हम बढ़ेंगे चार्ट के, अभी चार पांच क्लास चलेगी सर, पांच छह क्लास चलेगी, छह के आसपास चलेगी टोटल चार्ट। चार्ट होगा, फिर डायनेमिक चार्ट होगा, फिर चार्ट विद फॉर्मूला होगा, तो बहुत सारी चीजें चलेगी। और चार्ट को थोड़ा सा स्लोली सीखें क्योंकि चार्ट पे कमांड होगा तभी आप इस तरह के रिपोर्ट्स बना पाएंगे जो भी मैं दिखा रहा हूं। दिख रहा है सर? चार्ट का ही कमाल है ना सर, दिख रहा है?
जी सर।
तो चार्ट की थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि चार्ट काफी ज्यादा यूज होता है।